सर्दियों के मौसम में कुछ ऐसा बनाना हो जिसे बनाने में तो कम मेहनत लगे, साथ ही साथ वो स्वाद में सौ गुना हो। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, यकीन मानिए हर किसी को खूब पसंद आएगी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ एक कप मूंग दाल ली है, वो भी छिलके वाली, और उसके साथ ही ले लिया है मैंने वन फोर्थ कप उड़द दाल, वो भी छिलके वाली, और उसको फिर मैंने गर्म पानी में एक घंटे तक थोड़ा सा गलने के लिए रख दिया है कुछ इस तरीके से, जिससे कि दाल जो अच्छे से फूल जाएगी। ढककर मैंने रख दिया है यहाँ पर। तो एक घंटे बाद इसे चेक करेंगे तो यहाँ पर ये जो है दाल अच्छे से फूल चुकी है, ये देखिए कुछ इस तरीके से। और अब मैं इसको अच्छे से वॉश कर लूँ। जब ये अच्छे से वॉश हो जाएगा तो एक इसको मिक्सर ग्राइंडर जार में डाल देंगे। मैं यहाँ धीरे धीरे करके इसको डालूँगी। तो सबसे पहले मैंने दो से ढाई चम्मच के करीब इसको डाल दिया है। साथ ही इसके डाल दिया है मैंने थोड़ा सा पानी। अभी कप में आपको ज़्यादा दिख रहा होगा तो बस थोड़ा सा पानी इसको डालना है जिससे कि दाल अच्छे से पिस जाए। एंड इसको एकदम ही दरदरा पीसना है, बिल्कुल भी फाइन पाउडर जैसा नहीं बनाना है, थोड़ा सा दरदरा इसको पीसना है कुछ इस तरीके से। ये देखिए दाल अच्छे से पिस चुकी है। तो अब मैं इसको एक बाउल में निकाल दूंगी। हमारे यहाँ इसको जो है bare बोलते हैं, आपके यहाँ इस रेसिपी को क्या बोलते हैं एक बारी कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। ये रेसिपी मेरी मम्मी को बहुत पसंद थी तो सोचा आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। फिर मैंने यहाँ लिया है प्याज और इसको रफली चॉप्ड कर लिया है। साथ ही इसके ले लिया है मैंने आधा आलू और इसको भी जो है कुछ इस तरीके के पीसेस में मैंने कट कर लिया है। इसके बाद मैंने यहाँ लिया है थोड़ा सा अदरक, थोड़ी सी हरी मिर्ची एंड उनको भी फाइनली चॉप्ड कर लिया है। बाकी और कुछ भी आप इसके अंदर ऐड करना चाहें, जैसे हरा प्याज, वो भी bare के अंदर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, आप उसको भी ऐड कर सकते हो। तो अभी बस मैंने यहाँ पर थोड़ी सी हरी मिर्ची, अदरक एंड प्याज, आलू को जो है इस दाल के अंदर ऐड कर दिया है। ये देखिए। इसके साथ ही मैंने डाल दिया इसमें थोड़ा सा paneer. Paneer is totally optional, मेरे पास थोड़ा सा पड़ा हुआ था तो मैंने डाल दिया। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से मसाले, जिसमें है कश्मीरी लाल मिर्ची, जीरा, हींग, थोड़ा सा गरम मसाला, चाट मसाला एंड थोड़ा सा नमक। चाट मसाले से इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। और इन सबको अब हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से। आप अगर स्पून से कंफर्टेबल ना हो तो इसको हाथ से भी मिक्स कर सकते हो। ये देखिए दाल हमारी बॉडी के लिए वैसे भी बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है, तो इस रेसिपी को आप ज़रूर से बनाइएगा। ऊपर से मैंने इसमें डाल दिया है कटा हुआ धनिया पत्ता एंड अगेन इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं यहाँ लूँगी कच्ची धानी सरसों का तेल एंड तेल को अच्छे से जो है पका लेंगे। जब तक कि तेल पक रहा है तब तक हम इसको दाल को अच्छे से मिक्स करते हैं। ये देखिए अक्सर मैं पकौड़ी, कचौड़ी वगैरह जो भी चीज़ें बनाती हूँ ना, वो सरसों के तेल में ही बनाती हूँ, इससे बहुत ही ज़्यादा बढ़िया टेस्ट आता है। Then उसके बाद इन पकौड़ियों को तेल के अंदर डालेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से। अगर आप हाथ से कंफर्टेबल नहीं हो तो आप स्पून से भी डाल सकते हो। मेरे को आदत है थोड़ा सा हाथ से, तो मैंने हाथ से इसको डाल दिया। Then उसके बाद इसको इजीली इस तरीके से अलट पलट कर सेकेंगे। ये देखिए दिख रही है ना, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी। जिस तरीके से प्याज के पकौड़े होते हैं ना, उनसे भी ज़्यादा टेस्टी लगती हैं ये। एंड आप इसको हरी चटनी एंड टमाटो सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। मेरे घर में तो ये सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद है, तो मैं यहाँ अक्सर ये बनती रहती हैं। तो अभी मैं इनका क्रंच चेक कराती हूँ, बहुत ही ज़्यादा क्रंची थी। सो ये देखिए, वीडियो पसंद आया तो do like share subscribe.